नमस्कार। अगर आप प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं तो ऑनलाइन अप्लाई करते समय जो बैंक का डिटेल्स है वो आप लोगों के प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का जो पोर्टल है वहाँ पे शो नहीं हो पा रहा है। तो इसके लिए हम लोग कैसे बैंक डिटेल्स को ऐड करेंगे, और जैसे कि इसके रिगार्डिंग कई सारी anganwadi बहनों का कमेंट आ रहा है कि बैंक डिटेल्स हम लोग का जो है वो पोर्टल पे शो नहीं हो रहा है, तो हम लोग बैंक डिटेल्स को ऐड कैसे करेंगे। या फिर ऐसे कई सवाल आते हैं कि अगर बैंक डिटेल्स हम लोग नहीं भरेंगे तो क्या लाभार्थी को उनका पैसा उनके खाते में कैसे जाएगा। इन्हीं तमाम तरह की जो सवाल हैं उन सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। और प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई करते समय बेसिक डिटेल्स को भी आप लोगों को समझना जरूरी है। तो चलिए इसके रिगार्डिंग आपको सारी जानकारी बताते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों को अपना ईमेल आईडी यानी कि जो आप लोगों को यूनिक कोड और पासवर्ड दिया गया है उसको डाल के आप लोग पहले लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद सबसे पहले आप लोगों को एक चीज़ ध्यान रखना है कि जैसे ही हम लोग लॉगिन करेंगे राइट साइड के कोने में जो हम लोग को एक बार क्लिक ज़रूर कर लेना है। जैसे कि फील्ड फंक्शनरी में आप लोगों का नाम शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है उसको आप लोग पहले ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अगर यहाँ पे लॉगिन करने के बाद आपका नाम शो नहीं कर रहा है फील्ड फंक्शनरी में तो आप विभाग से कांटेक्ट कीजिएगा, वो आपको इसके रिगार्डिंग जो भी गाइडलाइंस है वो बताएंगे कि कैसे क्या करना है। एक चीज़ और आपको यहाँ पे बताना चाहेंगे कि अगर आपका जो पासवर्ड है वो आप लोग अगर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लोग पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पासवर्ड चेंज करने का भी ऑप्शन दिया गया है। तो अब आइए यहाँ पे आपको बताते हैं कि अगर आप किसी भी बेनिफिशरी का आप लोग फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए आप लोगों को बैंक डिटेल्स कितना ज़रूरी है इसके बारे में आइए जानते हैं। जैसे कि आप पहले बच्चे या दूसरे बच्चे किसी का भी यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं और यहाँ पे सारा डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोगों का जो आ, पहले बैंक डिटेल्स का जो ऑप्शन है वो दिखा रहा था, बट अब क्या है कि यहाँ पे जो बैंक डिटेल्स का ऑप्शन है उसको फ़िलहाल इस पोर्टल से हटा दिया गया है, क्योंकि अब जो भी लाभार्थी हैं उनका आधार बेस्ड जो बैंक है यानी कि आधार से जो भी खाता लिंक है उसी खाते पे उनका जो पैसा है वो उनको भेज दिया जाएगा। इसलिए आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हैं कि लिखा गया है, जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो यहाँ पे लिखा गया है कि आधार में नाम और खाता धारक का नाम समान होना चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पे आधार में जो नाम है वो सही सही डालेंगे और जो भी यहाँ पे आधार संख्या डालेंगे तो जो भी आधार से लिंक खाता है उसी खाते में उस लाभार्थी का जो पैसा है उनको भेज दिया जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग समझ सकते हैं कि अब प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का ऑनलाइन अप्लाई करते समय आप लोगों को बैंक डिटेल्स भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ और सिर्फ इनका जो पर्सनल डिटेल्स है, जो एमसीपी कार्ड का डिटेल्स है, वो सभी डिटेल्स आप लोग यहाँ पे भरेंगे और अपना फॉर्म सबमिट कर देंगे। तो जो भी लाभार्थी हैं उनके खाते में डीबीटी के माध्यम से जो पैसा है उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।